कर दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई हो बहुत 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 अच्छे हो और माता रानी सब पर अपनी क्रिपा बनाए रखें तो अगर आप वीडियो देख रहे हैं अपना कीम्ती समय निकाल कर और अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज प्लीज लाइक कर दें और और मेरी फैमली का हिस्सा भी तक नहीं वने हैं ब्लॉग देखके चले जाते हैं प्लीज प्लीज सब्सक्राइब भी करें चैनल को फॉलो करें तो बस यहां पर और आपकी प्यारे प्यारे कमेंट जो आते हैं उसके लिए दिल से धन्यवाद और कुछ लोगों के नाम मैंन प्लीज ब्लॉग में लीजिए तो बस मैं उनका नाम पहले लेना चाहूंगा चाहूंगी के चाहूंगा निकला आज मेरी बेटी जो दीपव है वह कई बार चाहूंगा खौंगा जांगा ऐसे बोलती ठोटे से ही अभी भी निक्ति है तो आज मेरे मुझे हांसे आ रही है ऐसा हो जाता है कभी कभी बाइचांस तो अभी मैं ज़ट पर भिंडी तोड़ रही हूं अभी बारिश होकर निकली है तो इसके आगे काम ही होंगे और क्या कर सकते हम लोग काम ही करेंगे तो बस यहां पर मैं पहला नाम जो लूंगी रिद्धिमा साह मुंबई से देखती हैं मेरी फैमली का हिस्सा है आप सभी का पहले ही मैं धन्यवाद दे चुकी हूं लेकिन फिर भी थैंक्यू करूंगी धन्यवाद करूंगी कि आप लोग अपना कीमती समय निकालका मेरे ब्लॉग देखते हैं डेली पुस्पा वर्मा जी हैं इंदुस सर्मा जी हैं डेलही से आर रस्तोगी बरेली से और सोनी यादव जी जॉनपुर से पुजा सर्मा ये फेस्बुक पे देखती हैं मुझे और रुपीज गुपता जी हैं वो भी देखते हैं और कई बार मुझे साही पनीर बनाने की रिक्वेस्ट करने के लिए रिक्वेस्ट भी आई है तो मैं कोसिस करूंगी बहुत जल्द सेयर करूं और एक और कमेंट मुझे जो मतलब आता रहता है लेकिन अच्छा भी लगता है कि मैं यहां से मैं आपको देखती हूं तो आप सभी ने बहुत भर-भर के प्यार दिया सपोर्ट किया जिसकी वजह से मैं इतना जितना भी कर पाई हूं अभी तर और आगे भी कोसिस करूंगी आप लोग लिखते हैं तो अच्छा लगता है क कि आप लोग पसंद करते हैं कि मैं चैनल वीडियो बनाना बंद ना करूं तो मैं भी कोशिस जारी रखूंगी जहां तक है कि बंद ना करूं ब्लॉगिंग करना और अभी सुबह के काम हो ही रहते हैं यहां पर आई से नीचे साफ सफाई करी और यह देखिए कि यह गुट वह देखा और जैसे गेट ठोड़ा सा खुला देखा कई बार आकर यहीं अंदर हमारे बैट जाता है और पदा नहीं क्यों इसका बड़ा वो लगता है हम इसे मतलब भगाते भी नहीं हैं डाटके मारके भगाते विद बैठा रहता तो गेट कई बार थोड़ी देल तक तो जो जब खाना खाके बाहर निकलते न तो फक्तो को अवाज लगाते वह आके खड़े हो जाते उनको रोटी देते थे तो हमेशा से हैं वहां तो अराम से कुत्टे मिरमाइके में सब जब जब कोई भी पुत्ता गर मैं रोटी कई भार कोशिश करी हूं कि रोटी ले करविद्स को खिला दूं। दे दूं। गाय रोटी खा लेती। गाय के लिए रोटी निकालती भी हूं। पर कुट्तेरोटी नहीं खाते हैं कई बार मैंने ऐसे रोटी रख दीवste हुई है। लेकिन आद खोंड़ एक उसको झबड़ा थी लाशन में उसने खा लिया था रोटी ऐसे मैंने एक नहीं कई बार कर रहा है एक दो बार पैसा भी करता है चला जाता है जब इसका बिल्कुल मन नहीं रहता तो यह उठके चला जाएगा कि यह मानेगी नहीं यह और बीना रोटी खिला है इससे अच्छा यहां से चले जाओ बच्चे रहे हैं कि मम्मी आप जैसे हमें जबरजस्ति करके खिला यहूं तो यह भी विचार मजबूर होके खा ही लेता रोटी तो मैं एक रोटी जबरजस्ति खिल आई और उसके बाद साफ सफाई हो गई मेरी छत पर से मैं भिंडी लेकर आई थी थोड़ी सी ही थी तो देव अखेले क्योंकि और बाकि सभी लोगों का ब्रत है दिक्षादीपू मेरा इनका सोमवार का दिन है सावन का दूसरा सोमवार है और उसकी आप सभी को धियर सारी सुभ कामना है आप लो ही पड़ते हैं आप लौँ पिछले साल क्या था हमारे हमल्मास भी बुला जाता है और जगहों पर अलग-अलग नाम से बोलते हैं बहुत है तो इसलिए उस पिछले साल तौ आठ सोमवार पड़े थे तो बस क्या कहते हैं इस बार 500 हैं दूसरा सोम दीन चुका है और मैं यह ब्लॉग की एडिटिंग बाद में कर रही हूं सोमवार के दिन तो यह ब्लॉग बना था सोमवार का और आज आप लोगों के पास पहुंचेगा तो बुद्धवार का दिन रहेगा तो बस यहां पर पैक हो गया है देव का लंच बॉक्स और दीपू की न तबियत थोड़ के लिए मतलब यह बनाया था रोटी वगयर ओपर आठा नहीं खाना चाहता दे तकसर रोटी ही रोटी अच्छी बाद भी घी लगा के दे दो तो रोटी अच्छी होते लंच में तो यहां पर यह फ्रूट वगयरा मैंने पूजा की अब तयारी शुरू कर दी है और फलहार की भी तयारी करके गयरा करने के बाद बनाओंगी यह मतलब नहाके मंधिर में पहुंच चुके हैं यह सारी टायरी बहुत नहलाना दुलाना फूल तोड़ना जलभधना और बहुत सारी चीजे होती सारी मंदिमें ज्यका कॉद्व में सब्सक्राइब तो जब हमेरा इनके पास रहते हैं इनका time मतलव कि इनके पास रहता अंक्षर यही पहले नहां जाते हैं और सारी तयारी वगएरा करते हैं मैं तो इधर घर के कामों में लगी रहती हूं अपना तो बाद में पहुंसती हूं कई बार पूजा समाप्त होने वाली होती है ऐसा भी होता है लेकिन मैं यह पूजा कर लेते हैं मुझे तसली रहती है मैं बाद में पहुंसती हू एसा होता है यह लोगों का और फिर मैंने सब कुछ फटा-फट से सारे काम निपटाए और नहाना धोना करके बस साड़ी पहनी है आज कई दिनों के बाद फिर से एक दिन और साड़ी मैंने पहनी ती उस दिन मेरी तबियत इत्ते डाउन हुई को तिन मैंने कोई ब्लॉग यी सब्सक्राइब कर रही थे तभी वह आकर गुषके लेट गया भगाने का मन नहीं हुई हर हर महा दे ओम नमस्षिवाय आप सभी को सावन के दूसरे सुमार की डियर सारी सुपकामना है तो बस अभी हम लोग लेकर जल निकले हुई है मंदिर के लिए ये हर हर बोलो हर महा दें है अ शिवाय ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय ओमनमाषे तो हम लोग पूजा पाठ करके आगे हैं हर हर महादेव, बोल दो हर हर महादेव, बहुत जल्दी जल्दी में है ना, क्योंकि दिक्षा को कौलत जाना है, वो देखो किती आगी, हम भी पीछे पीछे भाग रहे हैं, जल्दी जल्दी, इसलिए मैंने सारी तयारी कर रखे थी फलहार के, कि लेट हो, तो इनको लेट ना हो, दिक्षा को फलहार करके जाएं, चलें, आलू बस काट की चीन के रखा है, प्राई करना बाकी है, तो वहाँ से आने के बाद, दिक्षा को जल्दी जल्दी दिया, वो भी चली गई अपना कॉलेज, और इनको भी फलहार तो अभी दोपहार का समय दोपहार का दो धाई बजने वाले हैं और सुबह वही सबका फलहार बनाना इनको टीपिन में पैक करके दिया ये भी ड्यूटी गए दिक्षा को जल्दी जल्दी दिया वह चली गई और दीपु आज तबियत खराब हो गई थी इसलिए सुबह तो इनके फोन करके बाद भी करी मैंने क्योंकि इनके टेस्ट चल रहे थे अभी तो इसलिए तो सुबह जादा ही इनकी हालत थोड़ी खराब थी उल्टी सी आ रही थी बार बार बात्रूम जा रहे मतलब तो इसलिए और यहां पर इसकूल से आये देव और इनके लिए आज मै कि मारब था था ना दाल चावल इनके लिए दो पर नहीं बुना रहा है तो उसमर्वें नीकाल के उसमेंclockwise मिलाकर इनको पराथे बना दिये हैं और दोपहर में पराथे और चाय आलू के हम पराथ और चाय यह वह खुएकि और अज चाइब दिया है और सुबह चाइब नहीं धी थी ना जो मैं जीरा जुआ वाइन वागेरा सौम डाल कर सुबह पीती हूं वो भी नहीं पीया था आज ब्रत था तो चाय भी नहीं पी थी सुबह से धाई बज रहे थे तो इनी के पराठे के लिए चाय बनाई तो मैंने भी चाय ले ली है चाय मैं भी पी लेती हूं और थोड़ा-थोड़ा सा भारी हो यूजरा था तो तो व्रत वाले दिन तो यही दिक्कत होती है मुझे कि डल लगा रहता है किसी-किसी बार नहीं होती कोई परसानी नहीं होती 2020 अच्छे से भी जाता है पर किसी-किसी बार में शुरू हो जाता है अभी मैंने फैन बन कर रहा और काफी गर्मी बहुत तेजाद धूप हुई है दो तीन दिन लगातार बारिस किया हुई इतनी कड़ी धूप हो रही कि वहां चत्पे में कपड़े डालने भर में मेरी हालत ऐसे बुरी हो रही थी लेली मैं नीचे आई देव आये हैं इसकोल अब बनाया नहीं था थोड़े से आलू फ्राई किये थे वह भी दिक्षार ने किया था बस वही खाब पी लिया हम लोगों ने और उसके बाद किचन बरतन हो गया है और अभी सुबह के लिए मैं ड्राइफ लोट वगेर भी गाऊंगी और बस सुबह की तयारी भी शुरू से धन्यवार ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखी दोर मैं भी कोसिस करती रहोंगी और कोई मतलब बहुत सारे कमेंट वगेरा आते हैं जिनके रिप्लाई मैं कोसिस करती हूं ब्लॉग में ही मतलब जहां करते हैं आप लोग उसी पर दे दूं और कुछ कमेंट क कि रिप्लाई में वीडियो में दे देती कुछ भूल जाती हैं तो उसके लिए सौरी